Chennai Super Kings versus Mumbai Indians के बीच खेले गए धमाकेदार मुकाबले में दोस्तों मुंबई इंडियंस ने पाँच विकेट से जीत दर्ज करी। इनके गेंदबाजों के दम पर मुंबई इंडियंस की टीम ने इस मुकाबले में जीत दर्ज करी और चेन्नई सुपर किंग्स की जो बची कुछ उम्मीद थी प्लेऑफ तक पहुंचने की, वो उम्मीदों पर भी पानी फेर दिया। लेकिन इस पूरी पारी के दौरान दोस्तों एक सबसे खास बात रही महेंद्र सिंह धोनी की गजब की बल्लेबाजी। जी हाँ दोस्तों, कप्तान महेंद्र सिंह धोनी कहें तो ज़्यादा अच्छा लगेगा, क्योंकि रविंद्र जडेजा ने आधे से ज़्यादा सीजन कप्तानी करी, फिर उसके बाद चेन्नई सुपर किंग्स लगभग बाहर हो चुकी थी प्लेऑफ की रेस से, तब धोनी को बागडोर सौंपी और धोनी ने मैच जिता कर भी दिए। लेकिन धोनी ने न सिर्फ मैच जिताया बल्कि बल्ले से भी रन बनाए, कप्तानी पारी खेली जिसमें असफल रहे थे रविंद्र जडेजा। और रविंद्र जडेजा इस समय टीम से ही बाहर चल रहे हैं। बात करें दोस्तों इस मुकाबले की तो चेन्नई सुपर किंग्स पहले बल्लेबाजी करने उतरी, टॉस जीता था वानखेड़े के मैदान पर रोहित शर्मा ने पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया। चेन्नई सुपर किंग्स ने पहले बल्लेबाजी करते हुए सत्तानवे रन बनाए थे, यानी कि सिर्फ सत्तानवे रन बनाकर टीम ऑल आउट हो गई थी। सबसे बुरी बात तो ये रही Devon Conway के साथ सबने कहा कि नाइंसाफी हुई। इसके बाद Ruturaj Gaikwad छह गेंदों पर सात रन बनाकर आउट हुए, Moeen Ali भी बिना खाता खोले आउट हो गए थे, Robin Uthappa एक रन बनाकर आउट हुए थे, रायडू ने दस रन बनाए थे, Shivam Dube ने दस रन बनाए थे, Dwayne Bravo ने बारह रन बनाए थे, Simarjeet Singh ने दो रन बनाए थे, Maheesh Theekshana बिना खाता खोले चले गए थे, Mukesh Choudhary ने चार रन बनाए थे। लेकिन इन सब में गौर करने वाली बात यह है, एकमात्र महेंद्र सिंह धोनी यानी कि चेन्नई थाला दोस्तों अपने दम से इस मुकाबले को आगे लेके जा रहे थे, जहां पर 33 गेंदों में 36 रन की नाबाद पारी खेली। इस पारी के दौरान चार चौके दो छक्के आए। भले ये धीमी गति की पारी थी, रन भी कम है, लेकिन अगर इस पारी की इंपॉर्टेंस देखें तो नाबाद लौटे, यानी कि Bumrah, Daniel Sams, Riley Meredith और कुमार कार्तिकेय की जब बेहतरीन गेंदबाजी हो रही थी तो धोनी उनकी ही गेंदों पर चौके छक्के उड़ा रहे थे। जब एक एक करके सभी खिलाड़ी आउट हो रहे थे तो धोनी उन्हीं की ही गेंदों पर चौके छक्के उड़ा रहे थे। नाबाद पारी खेली एक सौ नौ के स्ट्राइक रेट से। महेंद्र सिंह धोनी ने इस सीजन काफ़ी प्रभावित किया अपने बल्लेबाजी से। वैसे तो ये अपनी छाप छोड़ ही चुके हैं लेजेंड के रूप में, लेकिन अब भी अपने आप को साबित करते नजर आ रहे हैं कि शेर बूढ़ा हो गया है, लेकिन अभी भी उसके अंदर वही जान बची है, शिकार करना नहीं भूला है। तो महेंद्र सिंह धोनी ने इस मुकाबले में भी गजब की पारी खेली। मतलब मान लीजिए अगर 36 रन की पारी नहीं खेलते, अगर धोनी भी 10-5 रन पर ही आउट जाते तो जो 97 का स्कोर बना है वो 97 नहीं फिर 60 के करीब स्कोर रह जाता, तो बहुत कम स्कोर रहता। आपको बता दें कि मुंबई इंडियंस की टीम यहां पर चेस करने उतरी तो ईशान किशन पाँच गेंदों पर छह रन बनाकर और डैनियल सैम्स एक रन बनाकर आउट हो गए। एलबीडब्ल्यू Mukesh Choudhary ने करा था, तो वहीं तिलक वर्मा ने बत्तीस गेंदों में चौंतीस रन की पारी खेली, तो ऋतिक शौकीन ने तेईस गेंदों पर अट्ठारह और टिम डेविड ने सात गेंदों पर सोलह रन दो छक्के की मार से मैच को किया था खत्म। रोहित शर्मा की जो पारी थी उसमें दोस्तों देखने को मिला किस तरीके से चौदह गेंदों पर अट्ठारह रन में चार चौके मारे थे उन्होंने। आपको बताया दोस्तों चेन्नई सुपर किंग्स अब पूरी तरीके से इस प्लेऑफ की रेस से बाहर हो चुकी है। जो उम्मीदें हैं अब बैंगलोर, दिल्ली, हैदराबाद के बीच बची हैं और पंजाब के पास भी बचे हुए तीनों मैच जीतकर आगे बढ़ने का मौका होगा। कोलकाता नाइट राइडर की बच्चे अगर दोनों मैच जीत जाती हैं और बैंगलोर और दिल्ली और हैदराबाद अगर अपने कुछ अगले मुकाबले हार जाती है तो कोलकाता के पास भी सेम अपॉर्चुनिटी होगी। लेकिन महेंद्र सिंह धोनी की पारी की हर तरफ तारीफ हो रही है तो Devon Conway के आउट को लेकर सवाल भी खड़े हो रहे हैं। मुकाबले में चेन्नई की हार हुई, हार के बावजूद भी महेंद्र सिंह धोनी ने इस सीज़न प्लेऑफ की रेस से बाहर होने के बाद कहा। और सुरेश रैना को लेकर अगर आपको बताएं, 2020 में भी सुरेश रैना नहीं था तब भी प्लेऑफ में नहीं पहुंची थी और 2022 में भी नहीं है तब भी प्लेऑफ में नहीं पहुंची। तो ये एक अपने आप में ही बहुत बड़ा एक लक फैक्टर है जो सुरेश रैना के साथ जुड़ा था। तो इस मुकाबले में मुंबई जीत गई, धोनी की टीम हार गई, लेकिन धोनी ने सबका दिल जीता। Next9sports की रिपोर्ट।